स्वागत है दोस्तों आप सभी का Kirtiman Future Classes में। दोस्तों इस वीडियो में संख्या पद्धति से अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करना सीखेंगे, तो बिल्कुल ध्यान से कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले हम इसका बेसिक तरीका सीखते हैं, उसके बाद हम आपको एक शॉर्ट तरीका भी बताएंगे जिस तरीके की सहायता से आप अभाज्य गुणनखंडों की संख्या एकदम आसानी से निकाल लेंगे। दोस्तों अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करने से पहले आपको पता होना चाहिए अभाज्य संख्या क्या होता है। ठीक है दोस्तों, तो अभाज्य संख्या क्या होता है? अभाज्य संख्या ऐसी संख्या होता है जिसमें एक एवं स्वयं के अतिरिक्त अन्य किसी भी संख्या से भाग न जाए, तो ऐसी संख्याएं अभाज्य संख्याएं होती हैं। जैसे दोस्तों दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, डॉट डॉट डॉट, ये सभी संख्याएं अभाज्य संख्याएं होती हैं। सबसे पहले जैसे क्वेश्चन है सौ में कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए, तो दोस्तों सौ है, ठीक है, तो सौ का आप सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अभाज्य गुणनखंड करने का मतलब होता है केवल आप इन्हीं अभाज्य संख्याओं का प्रयोग करके अभाज्य गुणनखंड करेंगे। सबसे पहले हम बेसिक तरीका सीख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ देखिए इकाई का अंक जीरो है। जब भी इकाई का अंक दोस्तों जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, तो सबसे पहले दो से भाग करते हैं। तो दो से भाग करेंगे तो पचास आ जाएगा। इकाई का अंक जीरो है तो दो से भाग करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा। पच्चीस में दो से भाग नहीं जाएगा तो पाँच से भाग करेंगे, पाँचवा पच्चीस हो जाएगा। पाँच है तो पाँच में केवल पाँच से भाग जाएगा तो एक बार भाग जाएगा। देखिए दोस्तों सौ का अभाज्य गुणनखंड क्या आया तो दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे पाँच। ठीक है दोस्तों, इस तरफ जो आएगा वही अभाज्य गुणनखंड होगा। और दोस्तों यह सभी देखिए अभाज्य संख्याएं हैं। ठीक है, दो क्या है अभाज्य संख्या है, पाँच क्या है अभाज्य संख्या है। तो सौ के कितने अभाज्य गुणनखंड आए तो एक दो तीन चार। तो दोस्तों यहाँ से सौ के कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि अभाज्य संख्या है, ठीक है, ये सभी चारों अभाज्य संख्या है और गुणनखंड के रूप में है, तो अभाज्य गुणनखंडों की संख्या सौ में कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। यानी सौ में टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है तो चार है। और यही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यह हो गया बेसिक तरीका। सौ के टोटल कितने अभाज्य गुणनखंड हैं तो एक दो तीन चार, तो अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्या हो जाएगी, चार हो जाएगी। यह हो गया दोस्तों बेसिक तरीका। जैसे आपको ट्रिक की सहायता से सॉल्व करना है तो आप एकदम आसानी से सॉल्व कर लेंगे। जैसे दोस्तों सौ है, ठीक है, सौ को आप हाथ के रूप में तोड़ना है, ठीक है, और जिसका आधार क्या होना चाहिए, अभाज्य संख्या होना चाहिए। आधार मतलब जैसे अगर पाँच की घात तीन है तो आधार यह जो आधार है यह क्या होना चाहिए, अभाज्य संख्या के रूप में होना चाहिए। सौ को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, दस गुणे दस लिख सकते हैं, ठीक है। और दस को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे पाँच लिख सकते हैं, गुणे दस को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे पाँच लिख सकते हैं। देखिए दोस्तों इन दोनों का आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, इसके ऊपर एक घात, इसके ऊपर एक घात, तो दो की घात दो हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। गुणे यहाँ पर आधार समान है, पाँच पाँच है, आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, यानी पाँच की घात दो हो जाएगा। सबसे पहले अगर जो कुछ भी संख्या दी गई है आपको पता करना है कि उसमें टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्या है, तो आप उस संख्या को घात के रूप में बदलेंगे और जिसका आधार क्या होना चाहिए तो अभाज्य संख्या होना चाहिए। अगर आप उस संख्या को घात के रूप में बदल देते हैं और जिसका आधार अभाज्य संख्या के रूप में हो जाता है तो जो घात होगा उसको आपस में जोड़ देंगे, तो दो की घात क्या है, दो है तो दो लिख देंगे, पाँच की घात कितना है, दो है तो दो लिख देंगे। तो दोस्तों यहाँ से सौ में टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्या आ जाएगी, चार आ जाएगी। आप एकदम डिटेल में समझिए, जैसे सौ है, सौ को आप घात के रूप में तोड़ेंगे और जिसका आधार क्या होना चाहिए, अभाज्य संख्या के रूप में होना चाहिए, क्योंकि दो अभाज्य संख्या है, पाँच भी अभाज्य संख्या है। अगर आप आधार को अभाज्य संख्या के रूप में बदल देते हैं तो उनके घातों को आपस में जोड़ देंगे तो टोटल जो आएगा वही क्या होगा, उस संख्या में कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या होगा। यानी सौ में टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्या है, चार है। यह दोस्तों कंप्लीट बेसिक हो गया। अगर इस तरीके से आप सॉल्व करेंगे बेसिक तरीके से, छोटा क्वेश्चन होगा तो जल्दी सॉल्व हो जाएगा, लेकिन जैसे ही लॉन्ग क्वेश्चन आएगा तो आप इस प्रकार फैक्टर करेंगे तो ज़्यादा समय लग जाएगा, इसलिए आप इस ट्रिक की सहायता से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों बारह सौ में कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करनी है। तो दोस्तों आप इस प्रकार नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि इस प्रकार करेंगे कुछ ज़्यादा समय लग जाएगा और उनके गुणनखंडों को गिनेंगे तो ज़्यादा समय लग जाएगा। तो आपको करना कुछ नहीं है, जैसे बारह सौ है, बारह सौ को आप घात के रूप में बदलना है तो बारह सौ को हम क्या लिख सकते हैं, बारह गुणे सौ लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और बारह को हम क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे चार लिख सकते हैं, और चार को हम क्या लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर गुणे तीन, तो बारह हो जाएगा गुणे सौ है, सौ को हम क्या लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, और चार में किसका गुणा करेंगे, सौ हो जाएगा पच्चीस का, तो पच्चीस को हम पाँच का स्क्वायर लिख सकते हैं। इस प्रकार आप डायरेक्ट कर सकते हैं। इन दोनों का आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, तो दो की घात दो और दो मिलकर चार हो जाएगा, गुणे यहाँ से तीन की घात कुछ नहीं है तो एक है, गुणे पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों।
आपको क्या करना है, संख्या को घात के रूप में बदलना है, ठीक है, यानी घातांक के रूप में बदलना है। अगर आप संख्याओं को घातांक के रूप में बदल देते हैं और उनका आधार क्या होना चाहिए, तो अभाज्य संख्या होना चाहिए, क्योंकि दो अभाज्य संख्या है, तीन भी और पाँच भी अभाज्य संख्या है। अगर आप संख्याओं को घातांक के रूप में बदल देते हैं, अगर उनका आधार अभाज्य संख्या के रूप में हो जाता है तो जो उनका घात होगा आपस में जोड़ देंगे तो दो की घात क्या है, चार है, तीन की घात क्या है, एक है, पाँच की घात क्या है, दो है। तो इनको जोड़ेंगे तो चार एक पाँच हो जाएगा, पाँच दो सात, यानी दोस्तों बारह सौ में टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है, तो सात है। एकदम सिंपल तरीके से आप समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आठ की घात बीस गुणे पंद्रह की घात चौबीस गुणे सत्रह की घात पंद्रह। जब भी दोस्तों संख्याएँ घातांकों के रूप में दी गई हों और आपको टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालना हो तो आप एकदम आसानी से निकाल सकते हैं। जब भी दोस्तों संख्याएँ घातांकों के रूप में दी गई हों तो आपको करना क्या होगा, सभी के आधार को चेक करना होगा, क्या आधार अभाज्य संख्या के रूप में है। तो दोस्तों आठ अभाज्य संख्या नहीं होता है, तो इस आठ को हमें अभाज्य संख्या के रूप में बदलना है। तो आठ को हम दो का क्यूब लिख सकते हैं, दो का क्यूब आठ हो जाएगा, की घात क्या हो गया, बीस हो गया, गुणे पंद्रह एक अभाज्य संख्या नहीं है तो इसको अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे तो तीन गुणे पाँच क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, की घात क्या हो गया, चौबीस हो गया, गुणे सत्रह एक अभाज्य संख्या है तो इसमें हम किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं करेंगे, सत्रह की घात पंद्रह लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ए की पावर यम की पावर एन यानी घात का आपस में गुणा हो जाएगा तो दो की घात तीन गुणे बीस साठ हो जाएगा, गुणे यहाँ से अलग अलग तोड़ेंगे तो तीन की घात चौबीस हो जाएगा, गुणे पाँच की घात चौबीस हो जाएगा, ठीक है, गुणे सत्रह की घात पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों आपने संख्याओं को घातांकों के रूप में बदल दिया और देखिए सभी का आधार क्या हो गया, अभाज्य संख्या के रूप में हो गया। ठीक है, क्योंकि दो भी अभाज्य संख्या है, तीन भी, पाँच भी और सत्रह भी अभाज्य संख्या है। अगर संख्याएँ दोस्तों घातांक के रूप में बदल जाएँ और उनका आधार अभाज्य संख्या के रूप में हो जाए तो आप करेंगे क्या, सभी घातों को आपस में जोड़ देंगे तो साठ हो गया, चौबीस हो गया, प्लस चौबीस हो गया, प्लस पंद्रह हो गया, इनको आपस में जोड़ देंगे तो साठ हो गया, चौबीस चौबीस अड़तालीस हो जाएगा, प्लस पंद्रह हो गया, इसको जोड़ेंगे तो आठ पाँच तेरह की तीन हो जाएगा, हासिल एक हो जाएगा, चार और एक पाँच हो जाएगा, पाँच और छः पाँच ग्यारह, एक हासिल बारह हो जाएगा। यानी दोस्तों इसमें टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है, तो 123 है और यही क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंपल तरीके से आप समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अठारह की घात दस गुणे पंद्रह की घात बीस गुणे बारह की घात पाँच में कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है, इसे हमें ज्ञात करना है। सबसे पहले जब भी दोस्तों संख्याएँ घातांकी रूप में दी गई हों यानी घात के रूप में दी गई हों तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले उनके आधार को चेक करना होगा। क्या आधार एक अभाज्य संख्या के रूप में है? तो सबसे पहले हम आधार को चेक करेंगे, क्या आधार अभाज्य संख्या के रूप में है। तो दोस्तों 18 एक अभाज्य संख्या नहीं होता है, तो इसे हम अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे। तो 18 को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा, की घात क्या हो गया, दस हो गया। पंद्रह अभाज्य संख्या नहीं है तो इसको अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे, तीन गुणे पाँच हो जाएगा, की घात बीस हो गया, गुणे बारह है, बारह को हम क्या लिख सकते हैं, चार तिहाई बारह और चार को हम दो का स्क्वायर गुणे तीन लिख सकते हैं और पूरे की घात पाँच हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अलग अलग तोड़ेंगे तो दो की घात दस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, गुणे ए की पावर यम की पावर एन यानी घात का आपस में गुणा होगा तो तीन की घात दो दहम्मा बीस हो जाएगा, गुणे अलग अलग तोड़ेंगे तो तीन की घात बीस हो जाएगा, गुणे पाँच की घात बीस हो जाएगा, गुणे अलग अलग तोड़ेंगे तो ए की पावर यम की पावर एन यानी घात का आपस में गुणा होगा तो दो की घात दो दहम्मा दो पंचे क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, गुणे तीन की घात पाँच हो जाएगा। ठीक है, देख लीजिए किसका किसका आधार समान है, तो देखिए इन दोनों का आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, दो की घात दस और दस मिलकर बीस हो जाएगा, गुणे इन दोनों का देखिए और इसका भी, इन तीनों का आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, तो तीन की घात बीस, बीस चालीस पाँच पैंतालीस हो जाएगा। ठीक है, गुणे यहाँ से पाँच की घात क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों सभी के आधार जो हैं अभाज्य संख्या के रूप में बदल गए हैं। अगर दोस्तों आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल जाएं तब आपको करना क्या होगा, उनके घात को आपस में जोड़ देना होगा। तो बीस प्लस पैंतालीस प्लस बीस, ठीक है, इसको जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, बीस बीस चालीस, चालीस और पैंतालीस क्या हो जाएगा दोस्तों, तो पचासी हो जाएगा। यानी इसमें टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है, तो पचासी है, और यही क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंपल तरीके से समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों एक लास्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बावन की घात दस गुणे छब्बीस की घात पाँच गुणे इक्यावन की घात बीस में कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्या है। जब भी दोस्तों संख्याएं घातांकी रूप में दी गई हों यानी घात के रूप में दी गई हों तो आपको सबसे पहले उनके आधार को ही देखना है, क्या आधार अभाज्य संख्या के रूप में है। अगर आधार अभाज्य संख्या के रूप में है तो उसमें हम किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं करेंगे। अगर आधार अभाज्य संख्या के रूप में नहीं है तो उसके आधार को हम अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे। बावन एक अभाज्य संख्या नहीं है तो इसको अभाज्य संख्या के रूप में बदलेंगे।
बावन कैसे आएगा, तो चार गुणे तेरह, तेरह चौका बावन और चार को हम दो का स्क्वायर गुणे तेरह लिख सकते हैं, बावन हो जाएगा कि घात दस हो गया। छब्बीस अभाज्य संख्या नहीं है तो इसको क्या लिख सकते हैं, दो गुणे तेरह अभाज्य संख्या में बदलने के लिए घात क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। इक्यावन को क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे सत्रह, सत्रह त्रिक इक्यावन हो जाएगा कि घात बीस हो गया। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ए की पावर यम की पावर एन यानी घात का आपस में गुणा होगा तो दो की घात दो दामा बीस हो जाएगा। अलग तोड़ेंगे तो तेरह की घात दस हो जाएगा गुणे अलग अलग तोड़ेंगे तो दो की घात पाँच हो जाएगा गुणे तेरह की घात पाँच हो जाएगा गुणे अलग अलग तोड़ेंगे तो तीन की घात बीस हो जाएगा गुणे सत्रह की घात बीस हो जाएगा। देखिए दोस्तों किसका किसका आधार समान है, तो इन सॉरी इन दोनों का आधार समान है। ठीक है, इन दोनों का आधार समान है तो अगर आधार समान हो और उनके बीच गुणा का चिन्ह लगा हो तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, तो की घात क्या हो जाएगा, बीस पाँच पच्चीस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और देखिए इन दोनों का भी आधार समान है तो घातें आपस में जुड़ जाएंगी, तेरह की घात दस और पाँच मिलकर पंद्रह हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और क्या बचा, तो तीन की घात बीस हो गया गुणे सत्रह की घात क्या हो गया, बीस हो गया। देखिए दोस्तों सभी के जो आधार हैं अभाज्य संख्या के रूप में बदल गए, क्योंकि दो भी अभाज्य संख्या, तेरह तीन और सत्रह भी अभाज्य संख्या। अगर दोस्तों आधार अभाज्य संख्या के रूप में बदल जाए तो उनके घातों को आपस में जोड़ देंगे, पच्चीस प्लस पंद्रह प्लस बीस प्लस बीस। ठीक है, जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ से चालीस हो जाएगा, पच्चीस और पंद्रह मिलकर क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, तो चालीस चालीस क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। इसमें टोटल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या और यही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों एक क्वेश्चन आपके लिए है, उसे सॉल्व करके उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करिएगा और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है, लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियो का सभी नोटिफिकेशन आप तक एकदम आसानी से पहुंच जाए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।